चलो सीखते हैं मोशन के बारे में कि मोशन क्या होता है। लेकिन मोशन को समझने से पहले हम सीखेंगे कि रेस्ट क्या होता है। Motion is nothing but opposite of rest, right? So पहले रेस्ट को समझते हैं क्योंकि वो समझना ज़्यादा आसान है। उसके बाद हम सीखेंगे मोशन के बारे में। लेकिन इन दोनों चीज़ों को समझने से पहले मोशन और रेस्ट हम समझते हैं कि ऑब्जर्वर क्या होता है और जिस ऑब्जेक्ट की मोशन के बारे में हम बात कर रहे हैं वो ऑब्जेक्ट को हम कैसे डिफाइन करेंगे। तो अभी दो चीज़ें हैं जो हमें मोशन और रेस्ट को समझने से पहले समझ में आना चाहिए। वो दो चीज़ें क्या-क्या हैं? हमें ये डिफाइन करना है कि हमारा ऑब्जर्वर कौन है और हमें ये डिफाइन करना है वो ऑब्जेक्ट जिसके मोशन के बारे में हम बात करेंगे। तो इन सारी चीज़ों को समझने के लिए स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही सिंपल एक्सपेरिमेंट से। अब इस एक्सपेरिमेंट में हमारे पास एक टेबल है और इस टेबल के ऊपर एक बॉल लेके आते हैं। अब ये बॉल जो है ये तो रेस्ट में है, ये आपको दिख रहा है, राइट? चलो हम अपना पहले ऑब्जर्वर डिफाइन करते हैं। मैंने पहले बताया आपको कि कभी भी मोशन के बारे में जब हम बात करेंगे तो पहला ये डिफाइन करना है कि आपका ऑब्जर्वर कौन है। दूसरा ये डिफाइन करना है कि जिस ऑब्जेक्ट के मोशन के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं, जिस ऑब्जेक्ट के मोशन के बारे में हम पढ़ रहे हैं, वो ऑब्जेक्ट कौन सा है। तो जब अभी इस पूरे सेटअप में मी बीइंग द ऑब्जर्वर, मैं ऑब्जर्वर हूं और इस टेबल पर रखी हुई ये जो बॉल है यह है हमारा ऑब्जेक्ट ऑफ ऑब्जर्वेशन। अब इस सिंपल से सेटअप से हम इस पूरे कंसेप्ट को समझेंगे। सपोज अभी इस बॉल को मैंने थोड़ा पुश कर दिया, अब ये मूव हो रहा है, राइट? इधर गया फिर वापस से इधर से आ रहा है। तो ये जो बॉल का मोशन है, इधर से फिर वापस से इधर आना, ये क्लियरली दिखा रहा है कि यहाँ पे मोशन हो रहा है। और वो कैसे बोल सकता हूं मैं कि ये मोशन हो रहा है? मुझे इस बॉल को देखने के लिए अपने हेड को टर्न करना पड़ रहा है, ठीक है। जैसे जैसे ये बॉल जा रही है वैसे वैसे मुझे अपने हेड को टर्न करना पड़ रहा है। इसका मतलब इसमें मोशन हो रहा है। अदरवाइज यदि ये स्टैटिक होता तो मुझे अपना हेड टर्न नहीं करना पड़ता। अभी ये बॉल के मोशन को तो आपने देख लिया, चलो बॉल को स्टॉप कर देते हैं अभी। अब बॉल को मैंने स्टॉप कर दिया, मतलब बॉल अब आ गया रेस्ट में, कोई मोशन नहीं हो रहा है। इसे देखने के लिए भी मुझे अपने हेड को टर्न नहीं करना पड़ रहा है। अब क्या करते हैं कि ये टेबल को ही मूव कर देते हैं। अब ये टेबल मूव हो रही है, वापस उधर से आ रही है।
अभी हमारा जो ऑब्जेक्ट ऑफ ऑब्जर्वेशन है वो अभी भी बॉल ही है। मैंने मूव किया टेबल को, तो क्वेश्चन is कि क्या इस बॉल को हम बोल सकते हैं कि ये बॉल मोशन में है? एंड द आंसर इज हाँ, ये बॉल मोशन में है। क्यों? क्योंकि me being the observer, observer मैं हूं इस केस में, और मेरे लिए ये बॉल मूव हो रही है। भले ही टेबल मूव हो रहा है, बॉल नहीं मूव हो रहा है, लेकिन चूंकि ऑब्जर्वर मैं हूं तो ये बॉल जो है मेरे लिए मूव हो रहा है। अब एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं। मैं ऑब्जर्वर अभी भी हूं और मैं भी इस टेबल के साथ मूव करता हूं। अब मेरे जो मोशन हो रहा है टू एंड फ्रो, इधर से वापस आता हुआ, मेरे रिस्पेक्ट में अब ये जो बॉल है इसका मोशन नहीं हो रहा है, क्योंकि इस बॉल को मैं टच कर सकता हूं बिना अपने हाथ को हिलाए हुए, ये सीधा मैं टच कर सकता हूं, राइट। इसका मतलब ये बॉल अभी मूव नहीं हो रहा है। इस केस में ऑब्जर्वर मैं, बॉल और टेबल तीनों मूव हो रहा है। तो चूंकि मूवमेंट अभी भी है, लेकिन ऑब्जर्वर के मोशन के कारण बॉल मेरे लिए रेस्ट में है। आपको आइडिया लग रहा होगा कि ये डिफाइन करना कि जिस ऑब्जेक्ट के मोशन के बारे में हम बात कर रहे हैं, ऑब्जर्वर कौन है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो जो टेबल वाला केस हमने लिया था कि टेबल मूव हो रहा था, उस केस में यदि कोई टेबल पे एक दूसरा बंदा खड़ा होता तो उसके लिए भी जब टेबल मूव हो रहा है तो बॉल तो रेस्ट में ही रहता। उस ऑब्जर्वर जो कि टेबल के ऊपर खड़ा है उसके लिए बॉल का कोई मोशन नहीं हो रहा है, लेकिन चूंकि ऑब्जर्वर मैं था तो बॉल मेरे लिए मूव हो रहा था। तो इस पूरे सेटअप में आपको समझ में आ गया कि ऑब्जर्वर को डिफाइन करना और ऑब्जेक्ट जिसको हम ऑब्जर्व कर रहे हैं उसको डिफाइन करना कितना जरूरी है। Actually whenever we talk about rest and motion, जब भी हम रेस्ट और मोशन की बात करते हैं, बिना ऑब्जर्वर को डिफाइन किए हुए ये क्वेश्चन पूछना कि कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है, इससे अब्सर्ड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ही बकवास है। जब तक आप बताओगे नहीं कि ऑब्जर्वर आपका कौन है, किसी भी ऑब्जेक्ट का मोशन या रेस्ट का स्टेट बताना इम्पॉसिबल है और रॉन्ग है। तो सबसे पहले जब भी ये आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आता है या फिर कहीं एग्जाम में क्वेश्चन रहता है कि इसका मोशन डिफाइन करना है कि मोशन कैसा हो रहा है या फिर मोशन हो रहा है या नहीं, डिफाइन योर ऑब्जर्वर, वहां से शुरुआत करो। अभी पूरे लाइफ में आपको कभी कोई कंफ्यूजन नहीं होगा।